एनडीए को तोड़ने की जो हिम्मत करेगा वो मिट्टी में मिल जाएगा, ये बात भी लिख कर रख लीजिए। तो tejashwi yadav को कौन चला रहा है? उनके पिताजी टायर्ड हैं कि रिटायर्ड हैं कि बीमार हैं, क्या हैं? tejashwi yadav को तो वो चला रहे हैं, सरकार को तो कम से कम अफसर चला रहे हैं, tejashwi yadav को कौन चला रहा है आज के दिन में? ट्वीटर से बाहर निकल के भी कभी-कभी कुछ काम जनहित का कर लिया करें जो लोगों के नजर में आ जाए। है कि लालू जी के समय में बिहार का ग्रोथ रेट एक परसेंट था, दस परसेंट से अधिक है। इन, इनके पास इनकी इन, इनके पास कोई नैतिकता नहीं है कि लॉ एंड ऑर्डर पर नीतीश सरकार के ऊपर ये कोई सवाल खड़ा करें।
नमस्कार, मैं प्रिंस कुशवाहा, First Bihar Jharkhand देख रहे हैं। देखिए, rjd और इंडिया अलायंस के तमाम जो घटक दलें हैं वो अब प्रतिरोध मार्च करेंगे बिहार में बढ़ते हुए अपराध को लेकर, और लगातार जो विपक्ष है वो सरकार को लेकर हमलावर है, करिए कि खोखले दावे किए जा रहे हैं। बिहार में सुशासन की सरकार नहीं, अपराधियों की सरकार है। इस पर बात करेंगे हमारे साथ पूर्व मंत्री और बीजेपी के विधायक जीएस मिश्रा हैं। आप लोग खोखला दावा कर रहे हैं, लेकिन बिहार में तो अपराधी सरकार चला रहे हैं, आप लोग संरक्षण दे रहे हैं अपराधियों को।
अपराधी सरकार जब राजद आती है ना सरकार में, उस समय अपराधी जरूर सक्रिय हो जाते हैं। अभी जो अपराध जिन लोगों ने किया है वो सब राजद के संरक्षित लोग हैं, वो सब खुल गया ना। आपने कभी देखा कि किसी हत्या के केस में चौबीस और अड़तालीस घंटे के अंदर अपराधी दबोचे गए हों? ये है सुशासन की सरकार। अपराध जीरो हो जाएगा, यह दुनिया का कोई एक राज्य ऐसा नहीं है जहां अपराध जीरो हो, लेकिन अपराध के बाद अपराधी पकड़े जाएंगे, उनको सजा होगी, इसमें बिहार पूरे देश के अंदर अव्वल है। तो ये है सुशासन की सरकार। हम इसका दावा करते हैं, अपराध जीरो हो जाएगा, इस प्रकार की बात कभी नहीं कही गई। लॉ एंड ऑर्डर के मामले में बिहार कई राज्यों से आगे है। आप पता कर लीजिए कि ऑर्गेनाइज क्राइम में बिहार देश के अंदर सत्ताईसवें नंबर पर है। तो बिहार के अंदर क्राइम तो है ही नहीं आज के दिन में, लेकिन जो इस प्रकार की आपराधिक घटनाएं घटती है, हमारे मुख्यमंत्री, हमारे उप मुख्यमंत्री, उन्होंने स्पष्ट शब्द में कहा था कि अड़तालीस घंटे के अंदर तुरंत एसआईटी गठित की गई और अड़तालीस घंटे के अंदर सभी अपराधियों को पकड़ लिया गया। तो ये सरकार का काम है। सरकार मुस्तैद है, अपराधियों को तुरंत पकड़ रही है सरकार, उसको तुरंत त्वरित कार्रवाई करके सजा भी दिलाने में सरकार सक्षम है।
आजकल गोपाल मंडल हों, चाहे उससे पहले बीमा भारती, जेडीयू खेमे के जितने विधायक हैं वो लालू प्रसाद यादव के संपर्क में हैं। क्या लग रहा है कि जेडीयू को तोड़ने की कोशिश करी rjd?
जेडीयू को rjd क्या तोड़ पाएगी? अभी आपने देखा नहीं था कुछ दिन पहले जो क्या हुआ। उनके विधायक इस समय परेशान हैं, rjd के विधायक, इंडिया अलायंस के विधायक इस समय काफ़ी परेशान हैं और उसमें से बहुत लोग खुद भागने के चक्कर में हैं। तो वो क्या आप जदयू को तोड़ेंगे या एनडीए को तोड़ेंगे? वो खुद टूट रहे हैं, तो जो खुद टूट रहे हैं वो दूसरे को क्या तोड़ेंगे? अब मिलने जहां तक जाने का सवाल है तो व्यक्तिगत संबंधों के आधार पर भी कोई किसी को मिलने जा सकता है, उसको लेकर ये नहीं कहा जा सकता है कि वो पार्टी को तोड़ रहे हैं। तो ये कोई विषय नहीं है जिसको लेकर के हम चर्चा करें कि पार्टी टूट रही है और पार्टी को तोड़ रहे हैं। ये किसी की हिम्मत नहीं है जो बिहार के अंदर एनडीए को तोड़ ले, और एनडीए को तोड़ने की जो हिम्मत करेगा वो मिट्टी में मिल जाएगा, ये बात भी लिख कर रख लीजिए।
एक सवाल लेंगे कि लगातार tejashwi yadav और जो rjd के समर्थक हैं वो कह रहे हैं कि ये सरकार रिटायर्ड और टायर्ड अफसर चला रहे हैं, nitish kumar नहीं चला रहे हैं, जो एक अदृश्य शक्ति है वो चला रही है।
तो tejashwi yadav की हिम्मत कहाँ थी जब tejashwi yadav सरकार में थे? उस समय कौन चला रहा था सरकार? अगर उनके मतलब उनके हिसाब से रिटायर और टायर्ड अफसर सरकार चला रहा है तो tejashwi yadav को कौन चला रहा है? उनके पिताजी टायर्ड हैं कि रिटायर्ड हैं कि बीमार है, क्या हैं? tejashwi yadav को तो वो चला रहे हैं, सरकार को तो कम से कम अफसर चला रहे हैं, tejashwi yadav को कौन चला रहा है आज के दिन में? ये तो सवाल उनसे पूछिएगा ना कि बीमार आदमी अगर tejashwi yadav बीमार को बीमार आदमी चला रहा है तो सरकार चलाने वाले बिल्कुल फिट है, एक एक विभाग काम कर रहा है। और जब तेजस्वी स्वयं सरकार में थे तो उस समय न सवाल करना चाहिए था कि सरकार को कौन चला रहा है। सवाल करने की हिम्मत थी उनको। उस समय तो पांच-पांच विभाग लेकर के वो सरकारी खजाना साफ करने में लगे हुए थे।
सुधाकर सिंह तो
क्या-क्या किए हम लोगों को भी मालूम है ना, क्या-क्या किए हैं विभाग के अंदर सब मालूम है ना, जांच भी होगी उसकी, ये बात पहले ही आ गया है। तो इसलिए उनका स्वभाव क्या रहा है, उनका मिजाज क्या रहा है, राजनीतिक सत्ता का समय-समय पर उपयोग किस काम के लिए किए हैं, जिस काम के लिए किए हैं उसके कारण आज भी ईडी सीबीआई उनके घर आ रही है। तो उनके लिए राजनीतिक सत्ता जो है वो केवल संसाधन खड़ा करना, साधन जुटाना, पैसे कमाना, इसके लिए है। तो वो चिंता न करे कि सरकार को टायर्ड की रिटायर्ड चला रहे हैं, वो इसकी चिंता करे कि उनको कौन चला रहा है और समय-समय पर क्या बोल रहा है। ट्वीटर से बाहर निकल के भी कभी-कभी कुछ काम जनहित का कर लिया करें जो लोगों के नजर में आ जाएंगे।
जगदानंद सिंह कह रहे हैं कि लालू का जो शासनकाल था वो स्वर्णिम काल था, अभी बहस आकर ओपन में कोई डिबेट हो आप लोग आकर कर ले, उसको स्वर्णिम काल का जो उपलब्धि हो बताएं, का जो उपलब्धि हो बताएं।
जगतानंद सिंह डी, जगतानंद सिंह डी, जगदानंद सिंह जी अभिभावक तुल्य हैं, वो डिबेट करने लायक अब बचे हैं जो उनसे डिबेट कर लें।
उनको डेटा पता है कि लालू जी के समय में बिहार का ग्रोथ रेट एक परसेंट था, दस परसेंट से अधिक है। तो बढ़ता बिहार उनको पसंद नहीं है, चूंकि उस जिस गैंग में रहे हैं वो क्या कर लिए। जब उनका बेटा आवाज उठाया सरकार के अंदर तो क्या कर लिए, दूध की मक्खी के जैसा निकाल कर tejashwi yadav फेंक दिया। बड़ी मिन्नत करके हाथ जोड़ करके बक्सर लड़ा लिए। हमारी छोटी भूल के कारण वो जीत भी गए वहां से। हमारे ही लोग आपस में कई जगह वहां ठीक तरीके से उसको कर नहीं पाए और उसका परिणाम हुआ कि मेरी भूल के कारण थोड़े से मार्जिन से चुनाव जीत लिए। तो क्या कर लिए जगता बाबू, जरा मुझे बता दीजिए। उस समय क्यों तुरंत मंत्रालय मिला था, चार दिन में बेटे ने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया, तो कहां रोक लिए जगता बाबू? जो बात आज tejashwi yadav विपक्ष में जाकर बोल रहे हैं, सत्ता पक्ष में रहकर कम से कम बोलने की हिम्मत तो जुटाया था सुधाकर जी, तो कहां tejashwi yadav ने उनका समर्थन किया? tejashwi yadav जी ने तो उनको दूध की मक्खी के जैसा निकाल कर फेंक दिया, इस्तीफा ले लिया। तो इनको जगता बाबू हो या tejashwi yadav हो, नैतिकता के आधार पर उनको कुछ भी बोलने का अधिकार नहीं है। आपको मालूम नहीं है कि इसी पटना में क्या-क्या होता था लालू जी के समय में? एकमात्र उद्योग पूरे बिहार में चलता था वो था अपहरण उद्योग। कोई दिन अखबार का नहीं था जो पहले पन्ने पर अपहर-, अपहरण की खबर नहीं रहती थी। ये सब जगता बाबू अगर भूल गए इतने उम्र में, तो भूलने की आदत इस उम्र में होना स्वाभाविक है। और उनको अगर ये बात समझ में नहीं आ रही, अगर डिबेट करने की चुनौती दे रहे हैं, तो मुझे आश्चर्य लग रहा है कि किस पर डिबेट करेंगे। तेईस हजार छह सौ करोड़ का अंतिम बजट राबड़ी देवी प्रस्तुत की थी इसी बिहार के सदन में, और आज दो लाख इकहत्तर हजार का, अठहत्तर हजार करोड़ का बजट ये सरकार पेश कर रही है। दस गुना से भी बड़ा बजट का आकार है। पैसा राज्य के खजाने में पैसा बढ़ा है, राज्य का डेवलपमेंट बढ़ा है। केवल नौ सौ किलोमीटर सड़क, ग्रामीण सड़क थी लालू जी के समय में। क्या डिबेट करेंगे जगता बाबू, मैं कर रहा हूं डिबेट। एक लाख सोलह हजार ग्रामीण सड़कें किलोमीटर आज बन करके तैयार है। किस बात का डिबेट करेंगे जगता बाबू, मुझे बता दीजिए। उनके समय में चालीस पेशेंट से भी कम पूरे महीने में आता था हॉस्पिटल के अंदर, आज तीन सौ से अधिक पेशेंट सीएचसी रेफरल में आ रहे हैं। क्या डिबेट करेंगे जगता बाबू, मुझे बता दीजिए। यही कि हमारे जमाने में गुंडागर्दी बहुत थी, आज नहीं है। यही कि हमारे जमाने में हॉस्पिटल चौपट था, आज चालू है। यही कि हमारे जमाने में हमने शिक्षा को बेच दिया, आज किसी तरीके से शिक्षा स्थापित हो गई। यही कि हमारे जमाने में लोग पलायन कर गए बिहार से, आज बिहार में नौकरी मिल रहा है। किस बात पर डिबेट करना चाहते हैं? यही कि हमारे जमाने में ग्रोथ रेट बिहार का एक परसेंट था, आज दस परसेंट से ऊपर है। किस चीज पर वो डिबेट करना चाहते हैं, समझ में नहीं आ रहा है। इतने पुराने अनुभवी नेता हैं, किस प्रकार की हल्की बातें करते हैं कि हम डिबेट के लिए तैयार हैं, हम खुला चुनौती दे रहे हैं। आप क्या तैयार हैं?
आज भी जो भारत सरकार का क्राइम रिपोर्ट का डेटा है उसमें बिहार कितने नंबर पर खड़ा है? ओवरऑल तेईसवें नंबर पर और ऑर्गेनाइज क्राइम में सत्ताईसवें नंबर पर, बलात्कार में इकतीस बत्तीस नंबर पर खड़ा है बिहार। किस बात का डिबेट करना चाह रहे हैं जगता बाबू? जरा अपने समय का बिहार खोलकर देख लें कि इसी इसी पटना शहर में शिल्पी हत्याकांड हुआ था, कौन संभाल लिया उसको, कौन कौन लोग उसमें फंसे हुए थे, जरा पता तो कर लीजिए। तो इसलिए क्या है, जब ये सरकार में बीच बीच में आए तो क्या क्या तांडव हुआ। जगता बाबू किस चीज पर डिबेट करना चाहते हैं? दलित का लाश, उसके जलते हुए लाश को निकालकर उस पर पेशाब कर दिया गया, उसको लाठी डंडे से पीटा गया। किस किस बात पर जगता बाबू डिबेट करना चाहते हैं? 10-20 किलोमीटर बेगूसराय में फायरिंग करते हुए कोई अपराधी चला जाता है, न पुलिस की नजर पड़ती है, न उसको पकड़ पाते हैं। आखिर किस चीज पर जगता बाबू डिबेट करना चाहते हैं? हम तो खुली चुनौती देते हैं। बारह नरसंहार उनके समय में हुआ, लोगों को लाइन में खड़ा करके गर्दन काट दिया गया, कितने बड़े बड़े नरसंहार उस समय हुए। आखिर किस चीज पर जगता बाबू डिबेट करना चाहते हैं? जरा आप कल्पना करिए कि किसी को लाइन में खड़ा करके गांव भर से उनको जमा कर लिया जाए और एक मठ मंदिर पर लाइन में खड़ा कर दिया जाए और एक एक व्यक्ति का गला रेत कर उसकी हत्या कर दी जाए, किस चीज पर जगता बाबू डिबेट करना चाहते हैं? इनकी नीयत खराब है, इन इनके पास इनकी इन, इनके पास कोई नैतिकता नहीं है कि लॉ एंड ऑर्डर पर नीतीश सरकार के ऊपर ये कोई सवाल खड़ा करें।
एक आखिरी सवाल लेंगे कि आपके मंत्री हैं दिलीप जायसवाल, वो कह रहे हैं कि कोई ऐसा टेबल नहीं है सरकार में जिस पे बिना नजराना दिए हुए कोई काम करवाया जा सके।
अब ये दिलीप जी ने किस माहौल में कहां बोला है ये बात दिलीप जी बेहतर बता पाएंगे, लेकिन दिलीप जी ने ये एकदम भ्रष्टाचार मुक्त विभाग को की चिंता अगर की है तो मैं उनको धन्यवाद देना चाहता हूं, साधुवाद देना चाहता हूं।
लग रहा है कि ऐसा हो रहा है, भ्रष्टाचार हो रहा है।
नहीं, अगर उन्होंने कहीं कुछ चिंता चिंता की है तो हम उनको साधुवाद दे रहे हैं, उनको मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि हर विभाग को, हर मंत्री अपना अपने विभाग का जो मंत्री है वो अपने विभाग को एकदम भ्रष्टाचार मुक्त रखे, तो यही तो सुशासन की सरकार है।
बिल्कुल, आपने देखा हमारे साथ जीवेश मिश्रा थे, उन्होंने साफ तौर पे कहा कि देखिए जिस तरह से जेडीयू को तोड़ने की अगर बात लोग कर रहे हैं तो जेडीयू टूटने वाली नहीं है, जेडीयू को जो तोड़ेगा उसे हम लोग मिट्टी में मिला देंगे। बहरहाल इस खबर में इतना ही। इसी तमाम खबरों के हमारे साथ बने रहे। First Bihar Jharkhand देख रहे हैं।
26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं झारखंड के छात्रों एवं अभिभावकों के बीच सर्वाधिक विश्वसनीय एवं लोकप्रिय संस्थान गोल, नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट। हमारा विश्वास गोल के साथ।